नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम 6 अप्रैल से लेकर 19 अप्रैल तक के जितने भी Current affairs के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सभी को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। Current affairs यानी कि मिसलेनियस के जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सभी को आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। हर एक टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और हो सके तो साथ में नोट्स भी बनाते चलिएगा। ठीक बात शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारी टीम के साथ जुड़ना चाहते हैं, आप एक बेहतरीन टीम के साथ, बेहतरीन कंटेंट के साथ अपने प्रिपरेशन को आगे बढ़ाना चाहते हैं, सही रास्ते में बढ़ाना चाहते हैं, सही मार्गदर्शन में बढ़ाना चाहते हैं, तो आप हमारे Mobile Application को ज़रूर डाउनलोड करें। गूगल प्ले स्टोर पर जाएं, Competition Community सर्च करें और उस एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। और साथ ही अगर आप हो सके तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी डायरेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हो Competition Community के एप्लीकेशन को। एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात कि अगर आप एसे राइटिंग का कंटेंट ढूंढ रहे हैं कि किन किन टॉपिक्स को प्रिपेयर करें, तो Competition Community द्वारा एक एसे राइटिंग हेतु विषय वस्तु पर एक बुक रिलीज किया गया है, मार्केट में हार्ड कॉपी के रूप में अवेलेबल है, जिसमें छत्तीसगढ़ के इशूज़ भी हैं, नेशनल इशूज़ भी हैं, इंटरनेशनल इशूज़ भी हैं। तो अगर आप टॉपिक तलाश रहे हो तो पूरे साल भर से डेढ़ साल तक जितने भी महत्वपूर्ण घटनाक्रम चाहे छत्तीसगढ़ में हुआ हो, चाहे नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे हुआ हो, सब इसमें आपको मिलने वाला है। छत्तीसगढ़ की अगर हम बात करें तो वाटर टूरिज्म की अगर हम बात करें, या फिर टूरिज्म सेक्टर की बात करें, या फिर ट्राइबल से रिलेटेड जो जो एक्टिविटीज़ हुई हैं पिछले कुछ समय में, गोधन न्याय योजना, राजीव गांधी किसान न्याय योजना, या फिर एग्रीकल्चर सेक्टर में जिस तरह से गवर्नमेंट के कार्य रहे हैं, तो उन सारे टॉपिक्स पर आधारित बहुत सारे कंटेंट आपको इसमें दिया गया है। नेशनल इंटरनेशनल इशूज़ में अगर आप देखोगे तो श्रीलंका क्राइसिस की बात कर लो, अफगानिस्तान क्राइसिस की बात कर लो, एग्रीकल्चर बिल से रिलेटेड जो हो रहा है, मीडिया से रिलेटेड जो चीज़ें आजकल आपको आपके आपके सामने देखने को मिल रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्रिप्टो करेंसी, बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो एसे में पूछा जा सकता है या मेंस के लिए भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी पेपर में इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो आप इसको मार्केट से जाकर अपने नज़दीकी बुक स्टोर से प्राप्त कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, प्राइस भी बहुत रीजनेबल है, सौ रुपये के अंदर में ही मिल जाएगा। तो अगर आप इसे प्राप्त करना चाहते हैं तो नज़दीकी बुक स्टोर्स पे चले जाइए। ध्यान रखिएगा कि बहुत ही लिमिटेड कॉपी प्रिंट कराया गया है, तो जल्दी पहुंच जाओगे तो जल्दी आपको ये अवेलेबल हो जाएगा मार्केट में। ठीक, चलिए शुरू करते हैं। तो आज का जो हमारा पहला टॉपिक है वो है प्रधानमंत्री संग्रहालय से संबंधित। हाल ही में इसका उद्घाटन किया गया है। सबसे पहले हम समझते हैं कि आखिर प्रधानमंत्री संग्रहालय है क्या। तो आज़ादी के बाद से लेकर अब तक जितने भी प्रधानमंत्री हमारे देश में हुए हैं, उन सभी प्रधानमंत्री के द्वारा जो विशेष कार्य किया गया है या फिर जो उनकी विशेष उपलब्धि रही है, उन सभी उपलब्धियों को इस प्रधानमंत्री संग्रहालय में प्रस्तुत किया गया है, ताकि आम नागरिक जाए वहां पर मोटिवेट हो, चीज़ों को सीखे, प्रेरणा ले कि कैसे देश के प्रधानमंत्री कार्य करते थे और उनकी उपलब्धियां किस प्रकार से रही हैं।
और इसका उद्घाटन जो है कब किया गया, तो 14 अप्रैल 2022 को किया गया। और यह संग्रहालय कहाँ स्थित है, अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है तो यह संग्रहालय स्थित है भारत की राजधानी नई दिल्ली में। दो पॉइंट तीन पॉइंट हो गया। अब 14 अप्रैल को कुछ खास भी होता है, तो 14 अप्रैल को क्या मनाया जाता है, अंबेडकर जयंती। और इसी दिन प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन करके इसे देश को समर्पित किया गया है। तो बस इतने कुछ पॉइंट्स को इस संग्रहालय से संबंधित आप याद रखिएगा। बहुत ही भव्य संग्रहालय है। कभी अगर दिल्ली जाना हुआ तो इस संग्रहालय में जरूर जाइएगा और प्रेरणा लीजिएगा कि किस तरह से भारत के प्रधानमंत्रियों का जो है वो हमारे देश के प्रगति में योगदान रहा है। अगला जो टॉपिक है वो है वाटरवे कॉन्क्लेव 2022। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वाटरवेज यानी कि हमारे देश में कुछ बड़ी नदियां हैं और उन नदियों के माध्यम से ट्रांसपोर्टेशन का कार्य किया जा सके ताकि देश के इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट किया जा सके और देश के विकास को बढ़ाया जा सके। इसीलिए गंगा नदी रिवर पे भी जो वाटरवेज कनेक्टिविटी बढ़ाया गया था उस पर भी हमने बहुत पहले डिस्कस किया था और उस पर भी बहुत इंपॉर्टेंट कार्य चल रहा है ताकि देश की प्रगति को जो है एक और कनेक्टिविटी मिल सके। अब ये वाटरवे कॉन्क्लेव जो है भारत के नॉर्थ ईस्ट से संबंधित है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट का कनेक्टिविटी जो है सबसे डिफिकल्ट है। अगर हम रोड की बात करें या फिर ट्रेन की बात करें तो यानी कि मुख्य जो कनेक्टिविटी है वो रोल, रोड और रेल होता है, तो उसमें बहुत चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। लेकिन वाटरवे कनेक्टिविटी वहाँ नॉर्थ ईस्ट के स्टेटों के बीच में बहुत बेहतरीन तरीके से बनाया जा सकता है ताकि उधर का डेवलपमेंट बहुत शानदार मार्ग से हो सके। इसीलिए एक जल मार्ग कॉन्क्लेव 2022 यानी कि वाटरवे कॉन्क्लेव 2022 का आयोजन किया गया। कहाँ किया गया याद रखिएगा, तो इसका आयोजन जो है 11 और 12 अप्रैल 2022 को डिब्रूगढ़ असम में किया गया। ये बात याद रखिएगा। अब किसके द्वारा किया गया, तो भारतीय अंतर्राज्यीय जलमार्ग प्राधिकरण यानी कि inland waterway authority of India की तरफ से ये कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया। और इसका जो उद्देश्य है देश के उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में अंतर्राज्यीय यानी कि एक राज्य से दूसरे राज्य में जो कनेक्टिविटी है <clears throat> वो जल मार्ग के थ्रू बढ़ाया जा सके ताकि उन राज्यों का जो विकास है वो बेहतरीन ढंग से हो सके। और इस कॉन्क्लेव का जो उद्योग भागीदार है यानी कि इंडस्ट्री जो भागीदार है वो federation of India chamber of commerce industry यानी कि फीकी था। ठीक है, अब नॉर्थ ईस्ट से रिलेटेड यहाँ पर कुछ और हम पॉइंट्स देखते हैं, जैसे इसका उद्देश्य क्या है, तो पीएम गति शक्ति मास्टर प्लान योजना, इस योजना के बारे में आपको याद है 2021 में अगर आपने पढ़ा था तो वो याद होगा कि देश के इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करने के लिए 2021 में पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान की अवधारणा जो है वो रखी गई थी, यानी कि इसकी शुरुआत की गई थी ताकि देश के इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाया जा सके। और देश का इंफ्रास्ट्रक्चर कब बढ़ेगा और कब विकसित होगा? जब कनेक्टिविटी बहुत स्ट्रांग होगा तो। इसलिए पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान को जो है वो शुरू किया गया था और इसी के तहत आर्थिक गतिविधियों को सक्रिय करने के लिए, रोजगार सृजन के लिए उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में मल्टी मॉडल परियोजनाओं को तीव्रता से विकास किया जा रहा है। उसी में से एक वाटरवे है और इसीलिए इस कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया है। ये कुछ पॉइंट्स हैं जो गति शक्ति मास्टर प्लान के अंदर में आते हैं। कुछ टारगेट रखे गए हैं, जैसे रोड कैपेसिटी को जितना ज़्यादा हो सके इंक्रीज किया जा सके, और पिछले कुछ समय में अगर आप देखोगे तो भारत में रोड कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ा है। रेलवे ट्रांसपोर्ट जो कार्गो होता है उसकी कैपेसिटी को इंक्रीज करना है 1600 टन्स बाय फाइनेंशियल ईयर 2025 तक, और 2025 तक ही 225 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी को भी कैपेसिटी को बढ़ाने का भी लक्ष्य जो है यहाँ पर निर्धारित किया गया है। इसके अलावा दो हज़ार दो सौ से अधिक नए एयरपोर्ट्स या फिर जो नए पोर्ट होते हैं उसका डेवलपमेंट करने का भी लक्ष्य रखा गया है। चार लाख चौवन हज़ार दो सौ सर्किट किलोमीटर जो ट्रांसमिशन लाइन होता है, हैवी वोल्टेज का होता है, उसे भी डेवलप करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है 2025 तक। और फोर जी कनेक्टिविटी हर एक गांव तक विकसित हो सके ताकि वो मुख्य मार्ग से यानी कि मुख्य धारा से जुड़ सके, इस पर भी कार्य किया जा रहा है। तो सब मास्टर प्लान का हिस्सा है। अगर आप कुछ वाटरवे कॉन्क्लेव के जरिए जो प्रोजेक्ट्स तैयार किए जा रहे हैं, फिर वाटरवे किस तरह से नॉर्थ ईस्ट में काम आ सकते हैं, वो यहाँ पर एक मैप के जरिए आप देख सकते हो। नॉर्थ ईस्ट की सबसे मुख्य नदी कौन सी है? ब्रह्मपुत्र। और ब्रह्मपुत्र हिमालय से निकलने वाली नदी है, इसलिए इसमें साल भर जो है बहुत अधिक मात्रा में जल होता है और वाटरवे के लिए बहुत ही जो है वो संतुलित है, यानी कि इस मार्ग से बेहतरीन तरीके से वाटरवे से जो है कनेक्टिविटी को बढ़ाया जा सकता है। खासकर असम, अरुणाचल प्रदेश और इधर देखेंगे मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, इन राज्यों को बेहतर कनेक्टिविटी दिया जा सकता है इसके जरिए, ब्रह्मपुत्र नदी के वाटरवे के जरिए। ठीक, चलिए अगला जो टॉपिक है वो है अमृत समागम सम्मेलन। तो सबसे पहले समझिए कि ये अमृत समागम सम्मेलन है क्या। तो अमृत समागम सम्मेलन है देश के विभिन्न राज्यों के सांस्कृतिक और पर्यटन मंत्रियों के बीच एक समागम यानी कि एक सम्मेलन का आयोजित किया जा गया ताकि देश में पर्यटन को बढ़ावा दिया जा सके, एक राज्यों के पर्यटन को दूसरे राज्यों में प्रमोट किया जा सके और दूसरे राज्यों के पर्यटन को तीसरे राज्यों में प्रमोट किया जा सके, यानी कि एक दूसरे का प्रमोशन किया जा सके। और यह दो दिवसीय सम्मेलन जिसमें संस्कृति मंत्रालय द्वारा 12 और 13 अप्रैल 2022 को आज़ादी के अमृत महोत्सव के रूप में आयोजित किया गया और यह आज़ादी के अमृत महोत्सव की प्रगति पर चर्चा करना था। तो अमृत समागम यानी कि देश के टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए, विभिन्न राज्य के मंत्रियों और संस्कृति और पर्यटन मंत्रियों के बीच का ये कॉन्क्लेव कह सकते हो या समागम कह सकते हो। ठीक है, चलिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रखिएगा कि भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय द्वारा पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए दो प्रमुख योजनाओं का संचालन किया जा रहा है। बहुत महत्वपूर्ण, इन दोनों योजनाओं का नाम क्या है? तो सबसे पहला याद नाम रखिएगा प्रसाद योजना और दूसरा नाम याद रखिएगा स्वदेश दर्शन योजना। और इन दोनों ही योजनाओं को शुरू किया गया था एक साथ 2015 और 16 के बजट से, ताकि देश के टूरिज्म को बढ़ाया जा सके। स्वदेश दर्शन योजना जो है एक थीम आधारित सर्किट बेस्ड योजना है, यानी कि सेम थीम वाले सर्किट प्लेसेस को आपस में जोड़कर इसे बढ़ाया जा सके। क्लियर बात। अगला 14 अप्रैल की हम बात कर रहे थे जब प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किया गया था। तो यहाँ पर एक अलग से टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं 14 अप्रैल, क्योंकि इस दिन मनाया जाता है अंबेडकर जयंती। प्रत्येक साल जो है 14 अप्रैल को अंबेडकर जयंती के रूप में मनाया जाता है और 2015 से 14 अप्रैल को जो है भारत सरकार द्वारा आधिकारिक रूप से स्वतंत्र सार्वजनिक अवकाश के रूप में भी मनाया जाता है। जैसे 26 जनवरी, 15 अगस्त, 2 अक्टूबर को भी सार्वजनिक अवकाश होता है, तो इस दिन भी सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की जाती है। और अगर हम इनको डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बात करें तो इन्हें जीवन भर इन्होंने समानता के लिए संघर्ष किया, यानी कि इक्वालिटी के लिए संघर्ष किया, क्योंकि ये खुद पिछड़े वर्ग से आते थे और उस जमाने में आप सोच सकते हो कि पिछड़े वर्गों के साथ में किस तरह से व्यवहार किया जाता था, आगे बढ़ने नहीं दिया जा सकता। लेकिन उस दौर में भी वो इतना आगे बढ़े, एक बहुत ही बड़े एग्जाम्पल है। तो जिंदगी भर इन्होंने समानता के लिए लड़ा, इसलिए 14 अप्रैल को जो है समानता दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। अगर हम डॉक्टर भीमराव भीमराव अंबेडकर जी से संबंधित कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो 1990 में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था और इसके अलावा 2016, 2017 और 2018 यानी कि लगातार तीन वर्ष जो है यूनाइटेड नेशन द्वारा अंबेडकर जयंती के रूप में मनाया गया है। और यूनाइटेड नेशन में एक प्रस्ताव भी रखा हुआ है, उस प्रस्ताव में ये कहा गया है कि प्रत्येक 14 अप्रैल को समानता दिवस के रूप में पूरी दुनिया में मनाया जाए। ठीक बात है। और भीमराव अंबेडकर जी से संबंधित पता ही है कि वो संविधान के निर्माता कहे जाते हैं और ड्राफ्ट कमेटी जो संविधान के लिए बना था उसके वो अध्यक्ष थे, यानी कि प्रमुख थे। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी से संबंधित इतने कुछ पॉइंट्स को आप याद रखिएगा। अगला जो टॉपिक है वो है ऑस्ट्रेलिया में 2026 कॉमनवेल्थ गेम का आयोजन किया जाएगा। चार साल में एक बार इस गेम का आयोजन किया जाता है और भारत में भी एक बार किया गया था इसी यानी कि इस दशक में कह सकते हो, पिछला दशक में 2010 में। और कॉमनवेल्थ गेम घोटाला भी एक बहुत ही मशहूर घोटाला है जिसमें बहुत सारे करप्शन हुए थे। लेकिन 2026 का आयोजन ये इस अभी इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया जाना है। ऑस्ट्रेलिया का विक्टोरिया राज्य में इसका जो है वो आयोजन किया जाएगा। 2022 का आयोजन कहाँ किया जाना है? याद रखिएगा बर्मिंघम इंग्लैंड में 2022 का आयोजन किया जाना है 28 जुलाई से 8 अगस्त तक। क्लियर बात है। कॉमनवेल्थ गेम को फ्रेंडली गेम के नाम से भी जाना जाता है और यह एक अंतर्राष्ट्रीय बहु खेल आयोजन है जो चार साल में एक बार आयोजित किया जाता है। अगर पूछा जाए कि कॉमनवेल्थ गेम जो है पहली बार कब आयोजित किया गया, तो 1930 में पहली बार जो है राष्ट्रमंडल खेलों यानी कि कॉमनवेल्थ खेल का जो है वो आयोजन किया गया था। ठीक बात। चलिए अगला जो टॉपिक है वो है मनोज सोनी। डॉक्टर मनोज सोनी हाल ही में यूपीएससी के नए चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं। यूपीएससी यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जिसका सपना होता है आईएएस बनना, आईपीएस बनना, आईआरएस बनना, वो यूपीएससी एग्जाम क्रैक करके ही आगे जाते हैं। एक संवैधानिक संस्था है और इस यूपीएससी के हाल ही में प्रेसिडेंट यानी कि अध्यक्ष अपॉइंट किया गया है डॉक्टर मनोज सोनी को। ये इससे पहले यानी कि वर्तमान समय में अभी जो है वो यूपीएससी के सदस्य हैं, लेकिन अब कुछ दिन बाद ये अध्यक्ष के तौर पर यूपीएससी के जो है वो कार्य करेंगे उनके लिए। ठीक है, अब मनोज सोनी राजनीतिक विज्ञान के बहुत ही बड़े ज्ञाता माने जाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों यानी इंटरनेशनल रिलेशन के बहुत बड़े ज्ञाता माने जाते हैं, विशेषज्ञ माने जाते हैं। और इससे पहले ये कुछ यूनिवर्सिटीज़ में कुलपति का भी कार्य कर चुके हैं और इससे पहले यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के जो है सदस्य के रूप में कार्य कर रहे थे। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाल ही में यूपीएससी का अध्यक्ष किसे अपॉइंट किया गया है, तो आंसर होगा डॉक्टर मनोज कुमार सोनी। अब यहां पर कुछ आर्टिकल्स देख लेते हैं जो यूपीएससी से रिलेटेड हमारे संविधान में उल्लेखित है। सबसे पहला आर्टिकल 312। 312 क्या कहता है कि केंद्रीय स्तर पर एक संघ लोक सेवा आयोग होगा और राज्य स्तर पर राज्यों के सर्विसेज जो होते हैं उसको अपॉइंट करने के लिए एक राज्य सर्विसेज कमीशन होगा। इसका उल्लेख 312 में किया गया है। इसके अलावा कुछ और आर्टिकल हम देखें तो यूपीएससी की स्थापना से संबंधित जो प्रोविजंस किए गए हैं वो आर्टिकल 315 में किए गए हैं। एक और आर्टिकल है वो है 316। 316 में यूपीएससी के जो अध्यक्ष होंगे और उनके सदस्यों के नियुक्ति और उनके कार्यकाल से संबंधित प्रावधान है। अगर हम इनके कुल सदस्यों की बात करें तो सदस्यों की संख्या होता है 10 और एक होते हैं अध्यक्ष, यानी कि टोटल इसके जो मेंबर होंगे अध्यक्ष को मिलाकर वो 11 होंगे। अब इनका कार्यकाल क्या होता है? इनका कार्यकाल होता है 6 वर्षों का या पैंसठ वर्ष की आयु तक। इनमें से जो पहले पूरा हो जाए ये इनका कार्यकाल होता है। ठीक, तो मनोज सोनी के बारे में आप इतने पॉइंट्स को यहां पर आप याद रखिएगा। अगला जो टॉपिक है वो है संस्कृति मंत्रालय ने हाल ही में एक टेम्पल 360 पोर्टल लॉन्च किया है। याद रखिएगा, अगर पूछा जाता है कि देश भर के श्रद्धालुओं, मंदिरों या प्रमुख तीर्थ स्थलों को ऑनलाइन दर्शन हेतु किस पोर्टल को लॉन्च किया गया है संस्कृति मंत्रालय द्वारा, तो उस पोर्टल का नाम है टेम्पल 360 पोर्टल। इस पोर्टल के जरिए देश के जो प्रमुख मंदिर स्थल हैं या फिर दर्शन स्थल हैं, जहां पर लोग पूजा पाठ करने जाते हैं या फिर दर्शन करने जाते हैं, जिसको दर्शन करके वो धन्य अपने आप को मानते हैं, वो घर बैठे ऑनलाइन दर्शन कर सकते हैं 360 पोर्टल के जरिए। इसका उद्देश्य यही है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अनुरूप में इसे बनाया गया है। 360 नाम है, संस्कृति मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है। बस आपको इतने ही पॉइंट्स को इसमें याद रखना होगा। अगला जो टॉपिक है ये भी आपके प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, यानी कि वनडे एग्जाम के लिए। दो भारतीय कलाकारों ने ग्रैमी अवार्ड जीता है। ग्रैमी अवार्ड जो है अमेरिका की तरफ से दिया जाने वाला संगीत के क्षेत्र में एक बहुत ही प्रतिष्ठित अवार्ड है। और अगर हम बात करें इस ग्रैमी अवार्ड की तो इसे ग्रामोफोन अवार्ड के नाम से भी जाना जाता है। क्या? ग्रामोफोन अवार्ड के नाम से भी जाना जाता है। और चौसठवां वार्षिक ग्रैमी पुरस्कारों की हाल ही में घोषणा की गई। इसमें दो भारतीय संगीतकार विजेताओं भी शामिल थे, यानी कि अमेरिकी भारतीय कलाकार थे, जिसमें से भारतीय अमेरिकी गायिका गीतकार फालू ने सर्वश्रेष्ठ बच्चों के संगीत एल्बम की श्रेणी में अपना पहला ग्रैमी पुरस्कार जीता है। तो पहला नाम क्या हो जाएगा? फालू, जो कि भारतीय अमेरिकी गायिका है, और फालू के सर्वश्रेष्ठ बच्चों के संगीत एल्बम की श्रेणी में इन्हें जो है ग्रैमी अवार्ड से सम्मानित किया गया है और ये इनका पहला ग्रैमी अवार्ड है। दूसरा अगर हम बात करें तो संगीतकार रिकी, यानी कि म्यूजिक कंपोजर हैं रिकी केज ने भी इन्होंने जो है अपना दूसरा ग्रैमी अवार्ड जीता है और इन्होंने स्टेवर्ट कोपलैंड ने सर्वश्रेष्ठ न्यू एज एल्बम की श्रेणी में जो है यह पुरस्कार जीता है। और अगर हम इस साल के best album of the year, जो कि इस कैटेगरी में सबसे बड़ा पुरस्कार होता है, ग्रैमी अवार्ड में सबसे बड़ा पुरस्कार होता है कौन? Best album of the year जो मिला है जॉन बैटिस्ट को। तो इस तरह से ग्रैमी अवार्ड के बारे में भी आप यहां पर याद रखिएगा। और इसे स्थापित किया कब किया गया था, इनकी पहली बार कब दिया गया था? 1959 में अगर पूछा जाता है तो ये भी आपको याद रखना होगा। अगला जो टॉपिक है वो है विक्टर ओर्बन फिर से एक बार हंगरी के प्रधानमंत्री चुने गए हैं, लगातार चौथी बार। इंपॉर्टेंट ये हो जाता है, आपसे पूछा जा सकता है कि हाल ही में हंगरी का प्रधानमंत्री किन्हें नियुक्त किया गया है, तो विक्टर ओरबन को एक बार फिर से चौथी बार लगातार जो है प्रधानमंत्री के तौर पर नियुक्त किया गया है। और यह जो है यूरोपीय संघ में सरकार के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले प्रमुख के रूप में स्थापित हो गए। हंगरी अगर हम बात करें तो सेंट्रल यूरोप का एक देश है। इसकी सीमा जो है Slovakia, Ukraine, Romania, Serbia, Croatia, Slovenia और ऑस्ट्रिया से लगता है। और इसकी राजधानी कहाँ है हंगरी की? बुडापेस्ट, जो कि एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही मशहूर शहर है। बुडापेस्ट जो है दुनिया के सबसे खूबसूरत शहरों में से एक है। ये हंगरी का आपका मैप है, ऊपर स्लोवाकिया, इधर ऑस्ट्रिया, इधर आप देखोगे क्रोएशिया, सर्बिया, रोमानिया और ये यूक्रेन जो कि अभी वॉर से ग्रसित है और इसकी सीमा जो है यूक्रेन से भी लगता है। तो कभी अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि यूक्रेन की सीमा से कौन-कौन से देश लगते हैं तो उसमें से एक हंगरी भी आएगा, स्लोवाकिया भी आएगा, तो इसके बारे में भी आपको याद रखना होगा, इंपॉर्टेंट हो सकता है, कहीं से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसका आयोजन 2021 में किया जाना था लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से नहीं किया गया। अब इस खेलो इंडिया इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का आयोजन जो है 2022 में किया जा रहा है। कब से किया जाएगा? तो 24 अप्रैल से 3 मई 2022 तक इस खेल का आयोजन जो है किया जाएगा और इस इवेंट की शुरुआत 24 अप्रैल को होगा। आयोजन किया कहाँ, कहाँ किया जा रहा है? तो कर्नाटक में किया जा रहा है। कर्नाटक में कहाँ? तो जैन विश्वविद्यालय यानी कि जैन यूनिवर्सिटी बेंगलुरु में इसका आयोजन किया जाएगा। और यह खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का आयोजन का जो है ये दूसरा संस्करण है। पहला संस्करण 2020 में कहाँ आयोजित किया गया था? तो ओडिशा में किया गया था, ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर में। और इन खेलों का अधिकारी शुभकर अगर आपसे पूछा जाए तो वीरा इसका शुभकर नाम है और वीरा जो है एक हाथी है, वीरा शुभकर इसका आ, वीरा एक हाथी जो कि इसका शुभकर है। और खेलो इंडिया के तहत ही खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम को लॉन्च किया गया है। 2020 में पहली बार उड़ीसा में आयोजित हुआ और खेलो इंडिया को लाने के पीछे का उद्देश्य है ताकि खेलों को प्रमोट किया जा सके और ओलंपिक के लिए भारतीय खिलाड़ियों को प्रोत्साहित और उन्हें एक बेहतर स्टेज प्रदान किया जा सके। क्लियर है? अगला टॉपिक है भारत का पहला स्टील स्लैग सड़क का निर्माण किया गया है, यानी कि स्टील अथॉरिटी की तरफ से जो स्टील का यूज किया जाता है, निर्माण किया जाता है और उसके बाद जो वेस्ट बच जाते हैं, छोटा मोटा टुकड़ा इधर उधर, उसको मिलाकर उसको पिघलाकर एक स्टील स्लैग सड़क का निर्माण किया गया है। और इसका प्रयोग भारत में पहली बार गुजरात के सूरत में किया गया है। और इसका स्टील स्लैग यानी कि इंडस्ट्रियल वेस्ट से जो है इसका निर्माण किया गया और सूरत जो है भारत का पहला शहर बन गया, याद रखिएगा। इस सड़क को जो है केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान यानी कि सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट और इसके अलावा वैज्ञानिक और औद्योगिकी अनुसंधान परिषद यानी कि <coughs> यानी कि council of science scientist industry research के द्वारा, और नीति आयोग का भी इसमें भूमिका है, और इसके अलावा केंद्रीय इस्पात मंत्रालय और आर्सेलर मित्तल निप्पॉन स्टील, इन कुछ एजेंसियों के द्वारा संयुक्त रूप से इस परियोजना को जो है वो सफल बनाया गया है। और इसका सफल बनाने के पीछे का एक उद्देश्य ये भी है ताकि भविष्य में इस तरह से जो स्टील स्लैग्स निकलते हैं, यानी कि स्टील जो वेस्ट मटेरियल निकलते हैं, इंडस्ट्रियल वेस्ट मटेरियल, उससे सड़कों का निर्माण किया जाए ताकि सड़क भी मजबूत बने, भारी वाहनों का अगर गुजरा भी गुजारा भी हो तो भी वो सड़क टूटे ना। इसी उद्देश्य के साथ में बनाया गया, एक प्रयोग किया गया है ताकि आने वाले समय में देश की सड़कें जो हैं और मजबूत बनाई जा सके। तो ये था पूरा 6 अप्रैल से 19 अप्रैल तक के करंट अफेयर के जितने मिसलेनियस टॉपिक्स थे उन सबका हमने एनालिसिस किया। हाँ, सारे सीरीज को फॉलो करते रहिएगा। और मैं बता दूं कि इस लेक्चर का या फिर जितने भी करंट अफेयर के लेक्चर्स आ रहे हैं उनका अलग से पीडीएफ अवेलेबल नहीं होगा। जो भी कंटेंट है इन सारे कंटेंट का एक मैगजीन हमारी आती है, उसमें अलग से मेंशन किया हुआ है हर एक फैकल्टी के नाम से। जैसे पोखरा सर जो भी छत्तीसगढ़ करंट अफेयर पढ़ा रहे हैं तो छत्तीसगढ़ करंट अफेयर सारे नोट्स जो हैं विस्तृत रूप से उस कंटेंट का उसमें आपको शामिल करके दिया गया है ताकि आप बेहतर तरीके से तैयारी कर सकें और आपके पास कम से कम जो है वो मटेरियल हो, क्योंकि जितना कम मटेरियल आप इकट्ठा करेंगे, जितना कम मटेरियल आपके पास में होगा, तैयारी करना उतना ही सिंपल होगा और बेहतर कंटेंट के साथ करेंगे। ठीक है, तो मंथली मैगजीन आप मार्केट से प्राप्त कर सकते हैं या फिर कुछ दिन बाद वेबसाइट पे भी अपलोड पीडीएफ के माध्यम से कराया जाता है। अगर आपको मार्केट में ना मिले या फिर अगर आप मार्केट से दूर हैं तो पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं वेबसाइट से। ठीक, मंथली होता है वो। तो आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.